तामबा, सोना, चांदी, प्लास्टिक, मेटल, साइच चीजों को चमकाने का आज मैं आपके साथ टिप्स और ट्रिक्स सेयर करूंगी बहुत ही आसान तरीकी से हम इनको घर पे ही इनकी मेंटेरिंस कर सकते हैं इनको हम चमका सकते हैं तो वही सब मैं आपसे सेयर करने वाली हेलो दोस्तो नमस्ते कैसे हैं आप सब आई होप सब स्वस्त होंगे मस्त होंगे तो देखें यहां पर मेरे पास यह कुछ कॉपर के हैं यह बॉटले हैं और इनके साथ की गिलास हैं जो कि मैंने काफी टाइम से यूज नहीं किया हैं तो सोसरी हूं इनको यूज करूं और यहांपर यह एक मेरे पास लोटा भी है पूजय का तो इसकी मुझे सफाई करनी है तो चलिए देख लेते हैं क्या किया है मैने इन के लिए तो देखें यहांपर मैंने एक बावल में दो-तिन सिक्के ले लिए हैं उसमें मैंने थोड़ा से चावल ले लिए हैं और जी हां मैं मैं इसको सॉस से करने वाली हूं साब तो आप भी इसका मैजिक देख सकते हैं सॉस का यह सॉस खाने के लावा तांबे को चमकाने में बहुत हैल्प करता है और ले लिया है मैंने यहां पर डिस वास तो थोड़ा सा ही लेंगे तो सबको मैं अच्छे से यहां पर इसके अंदर भर लूँगी बॉटल के अंदर तो इससे जो है हम जैसे हम चावल के आटे से अपना स्क्रब करते हैं तो वैसे ही इस बॉटल का भी आज स्क्रब होगा अंदर से तो चलिए इसमें मैंने तोड़ा सा पाने डाल दिया है और इसको मैं अच्छे से बंद करके अब इसको ही खुब ऐसे सेख करूंगी ताकि अंदर से भी साफ हो जाए और चलिए देख लेते हैं अब इसको मैंने बाहर से कैसे चमकाना है तो इसके लिए मैंने ले लिया है यहां पे इसक्रब है बरतन दोने वाला वो मैंने ले लिया है यहां पे और ले लिया है फिर से एक पाउट साइस का तो इस से जो है फिर में इसको साप करने वाली हो यकीन मालिए यह बहुत अच्छे से साप वर्क करता है और बहुत अच्छे से यह क्लीन करता है और बिल्कुल जादा भी महनत नहीं करनी होती हैं ज्यादा रगणना नहीं है बस थोड़ा सा ही मैंगी यह अपना और पानी डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है अब जो है इससे मैं इसको रब करूंगी इसक्रब की मदद से और साप कर लूँगी अच्छे से तो मैं आपको बाद में बताऊंगी कि मुझे ये दोनों में से कौन सा ट्रिक ज्यादा अच्छा लगा ज्यादा रिजल्ट किसका अच्छा रहा तो यहां पर आप देख सकते हैं ये बिना दूला हुआ है और इदर साप पता चल रहा है कि कौन अच्छा मैंने धूला है कौन सा नहीं तो यह देखे फरक आपके सामने है सब कुछ रिजल्ट तो यहां पर इस लोटे को भी मैं यहां पर चमका देती हूं कुछ दिन पहले ही मैंने इसको साप किया था तो एक दम अभी सापी है लेकिन फिर भी जब धूल रहे हैं तो मैं ज़्यादा मैंने इसको रब भी नहीं किया और आसानी से हो गया आटे से थोड़ा सा लगा मुझे तो यह दिखी यहां पर मेरे सारे बरतान एकदम चमक के रैडी हो गए हैं तयार हो गए हैं तो आप इस ट्रिक को जरूर इस्तमाल कीजिए गार बहुत आसान तरीके से एक चमकाएं और कुछ मेरी पुरानी पाइले हैं तो चलिए देख लेते हैं इनको कैसे साब करती हूं तो यहां पर मैंने एक बाउल ले लिया है इसमें मैंने गरम गरम पानी डाल दिया है और इसमें डालूंगी अब खाने वाला सोड़ा जो होता है एक चमच के करीब मैंने और अब ले लेंगे इसमें फॉयल पेपर इसमें डाल देंगे और अब इसमें जो है हमारे जो भी यह हैं चांदी के पाइल वगेरा जो भी है इनको सब को इसमें डाल देंगे और 20 मिनट के लिए ठक के छोड़ देंगे तो चलिए यहां पर 20 मिनट रेस्ट करने के बाद हां पर मैंने चेक किया तो काफी अच्छे से ये work किया है इसने और बहुत अच्छे से मदब चमख गए हैं और जो कुछ थे नहीं जो जादे काले हो रहे थे तो इनको मैंने बृस सेलकसा किया है रभ किया है और ये एकदम चमख उठे है झाल झाल तो देखिए फ्रेंड्स यहां पे नेक्स्ट इन वनरे ले लिए यहां पे यह कुछ रिंग्स फी ऑनकी का और यह रिंग्स भी रागो आउर पिनावी है तो यह पुराना सा लगने लगता है, इसकी जो चमक होती है वो फीकी पड़ जाती है, तो चलिए आज इन सब को हम चमकाएंगे, तो कैसे चमकाएंगे वो देख लेते हैं, और यहाँ पे चैन भी ली है, मैंने तो मुल्दब दो एरिंग्स है, और चैन है, दो रिंग्स है, और यहाँ पे मैंने इनके पीछे का जो होता है, इरिंग्स का वो निकाल लिया है, और चलिए, यहाँ पे रख लिया है, मैंने गैस पे एक बरतन रख लिया है, और इसमें मैंने पानी डाल दिया है, पानी इतना रखना है कि हमारी जो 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 एलरी है, वो अच्छे से डू इसको मीडियाम आज पर पकाना है एक दो मिनट के लिए आप इसको पका लीजिए तो यहां पर मैं इसपर दककपन लगा कि इसको एक तो चलिए यहां पर देख लेते हैं आप देख सकते हैं यहां पर जोएलरी में एक बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है और मतलब जो ऐसे हम फेशियल करते हैं तो वैसी हमारी मैंने अभी यहां पर अपनी गोल्ड की जोएलरी का भी फेशियल कर लिया है तो यह देखे मतलब अच्छे से चमक उठी है तो यहां पर देख सकते हैं आप तो चलिए दोस्तों नेक्स ट्रिप के और बढ़ते हैं तो यहां पर देखिए मैंने घर में मेरी जितनी भी बॉटले मैं इस्तमाल करती हूँ न डेली तो मैंने वो सारी ले ली हैं इसमें कुछ बच्चों की स्कुल की वर्टर बोटल हैं कुछ हमारे घर की यूज होने वाली हैं तो सारी ही मैंने ले ली हैं और यहां पर ले ली है नियूस पेपर जी हां नियूस पेपर तो सबके घर में होता है तो न्यूंज फिपर की से छोटे चोटे टुकड़े कर लिये हैं, और इसी से मैं बोटले आज साप करने वाली हुँ, और यकीन मानिए, बहुत अच्छे से चाले साप हो जाता है, और ये सारे मेने चोटे चोटे टुकडे लिये है लिए ना तो ये मेने बाटलों के अंदर भर लिये हैं और इससे हमें ये देखे ये वाली बाटा लिये लियंगे कितनी गंदी हो रही है ये सामने से पता चल रहा है कि आज कब बच्चे सबी मतलब गरम पानी यूज़ करते हैं तो उससे ज़्यादा यह जम जाता है तो चलिए देखें यहाँ पर न्यूस पेपर मैंने इसके अंदर भल लिया है और थोड़ा सा पानी डाला है और इसको मैं अच्छे से सेख करके और ओबरनाइट के लिए रख रही हूँ ऐसी छो लूँगी तो देखें दोस्तों जो न्यूस पेपर होता है इसमें एक परकार का केमिकल मिलाए जाता है जिससे यह बॉटले बहुत अच्छे से हमारी अंदर से क्लीन हो जाती है एकदम और उसी न्यूस पेपर से मैंने इसका बहार से भी जो लगा रहता है तोड़ा सा पो पर हमारी सिहत के लिए तो अब देखें यहां पर मैंने अच्छे से अब धो लेना है इनको क्योंकि न्यूस पेपर पूरी मलत डाला है हमने इसके अंदर तो वो कैमिकल लग गया होगा तो इसमें अपना डिस वास से अच्छे से धो लूँगी और मैं इसके बाद दिखात आपने सबने बहुत अच्छा रिस्पॉंस दिखाया है तो उसके लिए आपका सब का दिल से धन्यवाद करती हूँ मैं और इसी तरीके से अपना सपोर्ट अपना प्यार बनाए रखेगा मेरे साथ तो यहां पर देखें यह बोतले अच्छे से चमक गई है और यह वाली ब वीडियो आज की अपके लिए थोड़ी से भी हेलफुल др हो तो एक लाइक जरूर कीजिए गा वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए गा तो ऐसे हैं हेलफुल और यूसफुल वीडियो देखने के लिए बैल आईकन को भी क्लिक कीजिए जिससे मेरी वीडियो की सबसे पहले नॉटिफिकेशन आपको आएगी तो आज की वीडियो देखने के लिए आप सब का दिल से धन्यवाद थैंक्स फॉर वाचिंग